हेलो फ्रेंड्स, मैं मंजू एक बार फिर से वेलकम है आपका अपने यूट्यूब चैनल Manju ki Bagiya में। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों से अपने कुछ कटिंग शेयर करने वाली हूँ और मैं दिखाऊंगी कि इस सीज़न में मैंने कटिंग लगाए हुए थे और उनकी क्या ग्रोथ है। और ग्रोथ तो जो है वो है ही है, उसके साथ बड भी बनना स्टार्ट हो गए हैं और फ्लावर आ रहे हैं। यही मैं आज आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ, तो आप वीडियो पे बने रहिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा। पसंद आने पे लाइक शेयर एंड कमेंट्स करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि हमारी आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए जानते हैं वो कौन सी कटिंग है जिसमें फ्लावर आने लगे हैं। कटिंग तो मैंने बहुत सी लगाई हुई हैं और जब मैं लगाती हूँ तो आप लोगों को दिखाती हूँ। और अभी कुछ चल रही हैं कटिंग और कुछ में फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है, इसीलिए से ये वीडियो मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर मैक्सिकन पिटूनिया है और ये टॉल वैरायटी है और मेरे गार्डन में मैंने लगाए हुए हैं और उनमें अच्छी फ्लावरिंग हो रही है और पूरे समर बहुत ही अच्छे फूल आए हैं। मैंने गार्डन में निकले हुए दो तीन प्लांट को एक साथ निकाला और निकालने के बाद इस छोटे से पॉट में लगा दिया है। जब मैंने लगाया था तो प्लांट बहुत ही छोटे थे, अभी बड़े भी हो गए हैं और इनमें फूल आ रहे हैं और फ्लावरिंग इसमें आ रही है। कम से कम एक हफ्ते से ही फूल आ रहे हैं और अभी दो बर्ड बने हुए हैं, काफ़ी अच्छी ग्रोथ चल रही है। तो मैक्सिकन पिटूनिया को आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करिएगा, उसके फूल बहुत ही अच्छे होते हैं और बहुत ही अच्छी तादाद में फ्लावरिंग करते हैं, देखने में बहुत सुंदर लगते हैं और बहुत ईज़िली आपके गार्डन में वो लग जाते हैं और इनके बीज जहाँ जहाँ गिरते हैं वहाँ वहाँ प्लांट रेडी हो जाते हैं। दूसरा जीनिया है और ये डॉर्फ जीनिया है। अभी आप देख सकते हैं मैंने इसमें बीजों को डाला हुआ था और बहुत अच्छी ग्रोथ हुई थी। कई प्लांट मैंने निकाल कर यहाँ वहाँ लगा भी दिए हैं और सभी में अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। कुछ प्लांट मैंने इसमें छोड़ दिए थे जिससे कि इसमें देखिए प्लांट रेडी हो गए हैं और उसमें बड आए और बड के साथ फ्लावरिंग शुरू हो गई है। तो ये इसी तरह से लगे लगे ही पॉट में ये फ्लावरिंग करने लगे हैं और मैं सोचती ही रह गई कि इनको भी कहीं लगा दूं, पर समय नहीं मिला, इसलिए से मैं लगा नहीं पाई हूँ। तो जीनिया को आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करिए, बहुत ही अच्छे फूल होते हैं, बहुत ईज़िली आपके गार्डन में लग जाते हैं और उनकी बहुत अच्छी ग्रोथ होती है। बारिश की वजह से ये पौधे हमारे गिर गए हैं और नहीं तो ये सीधे थे और बहुत ही अच्छे लग रहे थे। तो ये मैंने बीज डाले हुए थे और आप देख सकते हैं उसके साथ ही इसमें फूल आने लगे हैं और जो मैंने जगह जगह लगाए हैं उसमें काफ़ी बंच में फ्लावरिंग हो रही है और बहुत ही सुंदर फूल आए हुए हैं। प्लांट भी काफ़ी घना व बुशी हो गया है। तो जीनिया को आप बहुत ही ईज़िली लगा सकते हैं अपने गार्डन में।
ये डॉर्फ इक्सोरा है और मैंने डॉर्फ इक्सोरा को अपने गार्डन में लगाया हुआ है। इसकी मैंने छोटी सी कटिंग लगाई हुई थी। अभी रेनी सीज़न ये बहुत अच्छी तरह से ग्रोथ कर रही है और आप इसमें बीच में देख सकते हैं फ्लावर आ रहा है क्योंकि ये डॉर्फ है और इसके फूल इसी तरह आते हैं और देखने में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। तो मैंने इसको कटिंग से इजीली लगाया हुआ है और इसमें फ्लावर आने लगा है। यहाँ पर बिनका है और बिनका को भी मैंने कटिंग से लगाए हुए हैं और कई तो मैंने पौधे लगा दिए हैं और कुछ इसमें अभी ऐसे ही रह गए हैं। और देखिए कटिंग से लगे हुए विनका में फ्लावर आ रहे हैं और कुछ ना कुछ फूल इसमें रोज़ आते रहते हैं। अभी इसमें एक फूल देखिए गिर कर झड़ा हुआ है और इसको मैंने कटिंग से लगाया था। बहुत ही सुंदर फूल होते हैं और बहुत ईज़िली आपके गार्डन में लग जाते हैं। तो विनका की कटिंग आप ज़रूर लगाइएगा। देखने में उनके फूल अच्छे होते हैं और काफ़ी दिनों तक फ्लावरिंग करते हैं। बहुत ही ईज़िली लगने वाले प्लांट हैं। बीजों से भी बहुत ईज़िली लगते हैं और कटिंग से भी। तो विनका को आप ज़रूर लगाइएगा। यहाँ पर कुछ मैंने हिबिस्कस की कटिंग लगाई हुई है और इस पॉट में आप देख सकते हैं कई कटिंग लगी हुई है। कुछ छोटी हैं, कुछ बड़ी हैं और सभी कटिंग लग गई हैं। सभी में नई पत्तियाँ आ गई हैं, बहुत अच्छी ग्रोथ चल रही है और मैंने इनको जब लगाया था तो कम से कम एक महीना हो गया है और अभी सारी कटिंग अच्छी चल रही हैं। कटिंग चलने के साथ साथ इसमें कली भी बनने लगी है और देखिए बड आ रही है और मैं जल्दी ही इसको रिपोर्ट करने वाली हूँ। दो कलियाँ आ रही हैं। तो कटिंग में भी अगर अच्छी ग्रोथ होती है और आप उसको सही से रखते हैं तो उसमें बड बनने लगती है और शायद ये इसी में फ्लावरिंग भी हो जाएगी। तो देखने में बहुत ही खूबसूरत लगेंगे और फिर पॉट खाली होंगे तो मैं इनको रिपोर्ट करूँगी और जब रिपोर्ट करूँगी तो वीडियो के थ्रू आप लोगों से ज़रूर शेयर करूँगी। तो यही कुछ हमारी कटिंग है जिनकी अच्छी ग्रोथ चल रही है। इस रेनी सीज़न आप किसी भी फ्लावर प्लांट की कटिंग लगा सकते हैं और यदि कटिंग आपकी सक्सेस होगी तो इसी तरह से फूल आने लगेंगे और आपके पास अगर पॉट खाली है, समय है तो आप इसको रिपोर्ट कर सकते हैं और अगर नहीं करना चाहते हैं तो आप इसमें सेफ़ और सुरक्षित रखें। आने वाले समय में आप जब भी चाहें तो इसको पॉट दे सकते हैं। इसी तरह से मैंने कई और भी कटिंग लगाई हुई हैं, सभी की अच्छी ग्रोथ चल रही है। फ़िलहाल मैं अभी इतनी ही कटिंग आप लोगों से शेयर कर रही हूँ क्योंकि इनकी ग्रोथ हो रही है और इनमें फ्लावर आ रहे हैं, तो इसी तरह से आप कटिंग लगा सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अपने गार्डन में कटिंग लगाएंगे और ऐसी ही ग्रोथ होगी। इसी के साथ मैं अपनी वीडियो एंड करती हूँ। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय।